नमस्कार, आप देख रहे हैं ई विद्या लाइव चैनल नंबर नाइन और आपके साथ अगले आधे घंटे के इस सफ़र में मैं Yashu Gandhi. It is always seems impossible until it's done. इन्हीं लाइनों के साथ करते हैं आज के सेशन की शुरुआत, जिसमें हमारा आज का जो विषय है वो है Social Science Class IX और जो टॉपिक है वो है Natural Vegetation in India. और इस पर विस्तार से बात करने के लिए, आपको समझाने के लिए हमारे साथ खास मेहमान मौजूद हैं। आइए आपका भी उनसे परिचय करवा देते हैं। हमारे साथ हैं doctor Birbal Luniwal. Sir, good afternoon, very warm welcome to you.
नमस्ते, good afternoon.
Sir assistant professor हैं फ्रॉम NCERT और सर से अपने इस सेशन की शुरुआत करने से पहले आपको बता दें कि एक तो आप अपने साथ पेन और पेपर को, कॉपी को ले आइए, क्योंकि नोट्स को ज़रूर नोट करना चाहिए। और इसी के साथ आपके पास हमारे नंबर नोट होंगे, नहीं हैं तो स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, उन नंबर को नोट कर लीजिए और उनके माध्यम से आप कर सकते हैं हमसे संपर्क। हमारा जो ईमेल एड्रेस है आप उसके माध्यम से भी अपनी कोई भी क्वेरी है तो वो हमसे साझा कर सकते हैं। तो इसी के साथ करते हैं अपने कार्यक्रम की शुरुआत और सबसे पहले इस टॉपिक को लेकर सर शुरुआत करें। मैं आपको नंबर फटाफट से नोट करवा देती हूँ। नंबर है double eight double zero double four zero double five nine. तो नंबर आपने नोट कर लिया होगा। चलिए चलते हैं, जल्दी से आगे बढ़ते हैं। Sir, over to you.
जी, आज का जो आपका टॉपिक है वो Natural Vegetation, जिसको हम प्राकृतिक वनस्पति बोलते हैं। Class IX में जो Natural Vegetation है इसको हम लोग पूरा डिटेल में अभी देखेंगे। पहली चीज़ आपको यह होना चाहिए कि Natural Vegetation या प्राकृतिक वनस्पति क्या है। तो इसके संबंध में यह है कि जो वेजिटेशन, जो वनस्पति जिसमें मानव का जो इंटरफेयर है या मानव की जो उसके अंदर किसी भी तरह का वो अपने आप ग्रो होती है, मानव का इंटरफेयर इसमें बहुत कम होता है, ये अपने आप ग्रो होती हैं, तो इनको हम लोग Natural Vegetation बोलते हैं। अब इंडिया में है वो Natural Vegetation डिफरेंट टाइप के फॉरेस्ट हैं, जो वन है वो अलग-अलग टाइप्स के वन हैं, लेकिन इंडिया जो है हम पीपीटी के माध्यम से देखते हैं कि Natural Vegetation को हम लोग कैसे, कितने पार्ट में, कितने जो फॉरेस्ट हैं उनको कितने प्रकार में हम डिवाइड करते हैं, उनकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं और मेडिसिनल प्लांट क्या हैं और उनका क्या-क्या यूज है। तो इंडियन रेफरेंस में हम इसको शुरू करते हैं।
पहले देखिए भारत है वो वर्ल्ड के अंदर जो बायोडाइवर्सिटी के मामले की बात करें तो विश्व में जो भारत का है वो बारहवें नंबर पे है, यानी कि बारह जो देश है उनमें भारत का नाम है। और ये जो है भारत का जो Natural Vegetation है, जो वनों का जो है वो विश्व में बारहवां नंबर है और इसकी कहाँ कहाँ पर है ये भी हम लोग इसमें देखेंगे। दूसरी यहाँ पर जैसे अभी मैंने Natural Vegetation बताया कि Natural Vegetation क्या है, तो Natural Vegetation refer to a plant community which has grown naturally without human aid and has been left undisturbed by human for a long time. This is term virgin vegetation. इसको अचल वनस्पति या विर्जिन वेजिटेशन भी बोलते हैं।
तो ये ओवरऑल हम भारत के संदर्भ में सर समझ रहे हैं कि किस तरीके से कितनी किस तरीके से इसको कैटेगराइज किया गया है और किस बेस पे किया गया है।
जी। जी, तो भारत में जो वनस्पति है या Natural Vegetation है उसको हम लोग पांच टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। उसमें पहला है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, दूसरा tropical deciduous forest, tropical thorn forest या स्क्रब्स, माउंटेन फॉरेस्ट और मैंग्रोव फॉरेस्ट। तो इस तरह से पांच टाइप्स में हम डिवाइड करते हैं। जैसे हिंदी में बात करें तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन सदाबहार वन, जैसे इनके नाम से ही ये पता चलता है कि हमेशा ये जो एवरग्रीन हमेशा ग्रीन बने रहते हैं, यानी कि इनमें पत्तियां जो हैं वो कभी भी एक साथ नहीं गिरती हैं, एक उनमें पत्तियां नहीं आती रहती हैं और साथ में ही गिरती रहती हैं, दोनों साथ साथ चलता है और हमेशा ये बहुत ही हरे भरे रहते हैं, इसलिए इनके नाम से ही इनको हम लोग एवरग्रीन या सदाबहार वन बोलते हैं। दूसरा आता है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, तीसरा है डेसिडियस फॉरेस्ट का मतलब है कि मानसूनी वन, जो स्पेशली जो मानसून जो आता है उसमें ये दो टाइप्स के होते हैं, उसकी भी हम डिटेल में देखेंगे। तीसरा जो है ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट, जिसमें शुष्क प्रदेश जो है वहाँ की जो वनस्पति है, झाड़ियाँ हैं, वो इसमें शामिल होती हैं। और एक माउंटेन या पर्वतीय वन जिनको बोलते हैं, जो पर्वतों में जो भारत में है, और मैंग्रोव जो एक तरह से कोस्टल एरिया में जो है उसमें मैंग्रोव वन हमारे देश में देखने को मिलता है। तो देखिए अपन अगर मैप से देखें इन Natural Vegetation जो ये वन है, इनका भारत में जो लोकेशन है, जो स्थिति है, अगर अपन मैप के माध्यम से देखें तो देखिए पहले हम लोग एवरग्रीन फॉरेस्ट या सदाबहार वन की बात करें तो सदाबहार वन है वो वेस्टर्न पार्ट, साउथ का जो वेस्टर्न घाट है, इंडिया का जो वेस्टर्न घाट है, जिसमें केरल है, गोवा है या महाराष्ट्र का वेस्टर्न पार्ट है, कर्नाटका का जो वेस्टर्न पार्ट है, यानी कि वेस्टर्न घाट वाला जो एरिया है उसमें सदाबहार वन देखने को मिलते हैं। दूसरा एक जो वेस्ट बंगाल वाला पार्ट है और नॉर्थ ईस्ट स्टेट है और तमिलनाडु का जो कोस्टल एरिया है वहाँ पर ये सदाबहार वन देखने को मिलता है। सदाबहार वन जो है, इसके अलावा जो दूसरे जो फॉरेस्ट, जैसे हमने बात की कि डेसिडियस जो फॉरेस्ट है, सबसे बड़े एरिया में, भारत के सबसे बड़ा एरिया में जो जो फॉरेस्ट या वन देखने को मिलते हैं वो डेसिडियस फॉरेस्ट हैं, जिनको हम मानसूनी वन बोलते हैं। और उसका जो एरिया है, देखिए आप लोग इसमें थोड़ा सा आसमानी स्काई कलर का जो दिख रहा है आप लोगों को मैप में, ये इसका जो एरिया है वो डेसिडियस फॉरेस्ट का है।
और तीसरी बात करें माउंटेन जैसे फॉरेस्ट की बात करें तो ऊपर का जम्मू कश्मीर वाला जो एरिया है या उत्तराखंड वाला एरिया है, इधर सिक्किम है या Arunachal Pradesh, north state, north east state में जो अरुणाचल प्रदेश है उसमें जो है ये माउंटेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। ऐसे ही जो थॉर्न फॉरेस्ट है, जो शुष्क प्रदेश वाले जो वन है वो राजस्थान है, गुजरात है या फिर जो मध्य प्रदेश का वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो है जैसे ट्रॉपिकल एवरग्रीन जो फॉरेस्ट हैं इसकी क्या विशेषताएं हैं, मोर देन 200 सेंटीमीटर जो बारिश है इस एरिया में जो है, जैसे भारत का कौन सा एरिया है की बात कर रहे हैं हम लोग, एक ट्रॉपिकल एवरग्रीन, ट्रॉपिकल एवरग्रीन या सदाबहार वन है जो वेस्टर्न घाट वाला एरिया है। इन इन फॉरेस्ट की क्या विशेषताएं होती हैं कि मोर देन जिस एरिया में अगर 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश जहाँ पर होती है तो वहाँ पर ये जो फॉरेस्ट है वो देखने को मिलते हैं। इनका जो एरिया जैसे मैंने अभी बताया कि जो हमारे देश का जो वेस्टर्न घाट है या नॉर्थ ईस्ट स्टेट स्पेशली जो असम है, तमिलनाडु का पार्ट है या जो अंडमान और निकोबार आइलैंड हमारा है, वहाँ पर इस तरह के फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। इन फॉरेस्ट में जो वन है उनकी जो पेड़ हैं, पेड़ों की जो ट्रीज हैं उनकी जो हाइट है वो 60 मीटर तक देखने को मिलती है, यानी कि हाइट बहुत ज़्यादा होती है। और यहाँ पर पेड़ों में एक तरह से कंपटीशन टाइप रहता है, यानी कि बहुत से पेड़ एक दूसरे से ऊपर निकलने की जो कंपटीशन है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। तो ये बहुत ही घने जंगल जो हमारे देश में देखने को मिलते हैं वो एवरग्रीन फॉरेस्ट हैं। इस इन पेड़ों में कौन-कौन से पेड़ हैं, देखिए एबोनी है, महोगनी है, रोजवुड है, रबड़ है, सिनकोना है, ये जो फॉर जो ट्री हैं वो इन फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो यहाँ पर कौन-कौन से जो एनिमल्स हैं उनमें देखिए एलिफेंट है, मंकी है, लेमूर्स हैं और डियर्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं।
सर यानी अगर हम बहुत ही सिंपल शब्दों में इसको समझें तो जो डेंस फॉरेस्ट का एरिया है आ, उसको उसको हम इस कैटेगरी में रख सकते हैं कि ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट।
जी जी, जो घने जंगल हैं या हरे भरे जो जंगल हैं उनको हम लोग डेंस वाले जो जंगल हैं उनको हम लोग ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट बोलते
और जी जी डेंस ट्रॉपिकल एवरग्रीन, और शायद यही वजह है कि ये हमेशा जो है वो एवरग्रीन रहते हैं।
हैं, एवरग्रीन रहते हैं।
हम्म।
इनकी हाइट बहुत ऊंची रहती है और हमेशा एवरग्रीन बने रहते हैं, एक साथ पत्तियां हैं वो नहीं गिरती हैं। दूसरे जो फॉरेस्ट आते हैं वो आते हैं deciduous forest, tropical deciduous forest. इसमें क्या रहता है कि इसमें दो पार्ट्स में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला है इसमें टोटल जो है 70 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक की जो बारिश है उनको हम ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट बोलते हैं। इसको टू टाइप्स में हम डिवाइड करते हैं कि एक तो है 70 से 100 सेंटीमीटर, 100 से 200 सेंटीमीटर और एक 70 से 100 सेंटीमीटर, यानी कि 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर वाले जो हैं वो आर्द्र वन है इसके अंदर, जबकि 70 से 100 सेंटीमीटर वाले हैं वो शुष्क वन के रूप में इसको डिवाइड करते हैं। तो भारत का कौन सा एरिया है जहाँ पर ये दोनों तरह के जो फॉरेस्ट हैं वो देखने को मिलते हैं, इसमें कौन-कौन से प्लांट होते हैं। तो देखिए जो इसके अंदर जो है टीक है, बेम्बू है, साल है, शीशम है, सैंडलवुड है, खैर है, कुसुम है, अर्जुन है, ये प्लांट इस फॉरेस्ट एरिया में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो जो शुष्क वाला एरिया है वहाँ पर टीक, साल, पीपल, नीम, ये जो हैं फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो एनिमल्स हैं, इन जो फॉरेस्ट एरिया है ये भारत का सबसे बड़ा, यानी कि भारत में सबसे ज़्यादा जो एरिया कवर करता है वो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट ही कवर करता है। इसको जनरल लैंग्वेज में हम मानसूनी जो वन है, मानसूनी वन बोलते हैं। और यहाँ पर ये जो प्लांट है वो किसी ग्रीष्म ऋतु के बाद आसपास जो जब बसंत ऋतु आती है उसके आसपास ये प्लांट है अपनी पत्तियाँ गिरा देते हैं, इनको पतझड़ी वन भी बोलते हैं। तो मानसूनी वन, पतझड़ी वन, और इसको हम इंग्लिश में ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट बोलते हैं। तो मेन चीज़ क्या है यहाँ, बारिश का जो है टोटल 70 से 200 मीटर तक ट्रॉपिकल डेसिडियस, इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया हम लोगों ने। एक है 70 टू 100 सेंटीमीटर जिसको हम लोग ड्राई डेसिडियस बोलते हैं, जबकि जो 100 टू 200 है उसको हम लोग मोइस्ट डेसिडियस बोलते हैं। तो इसके जो फॉरेस्ट में मैंने आपको प्लांट्स के नाम बताए, जैसे टीक है, बेम्बू है, साल है, शीशम है, ये आर्द्र वाले एरिया मिलते हैं, जबकि टीक, साल, पीपल और नीम है, ये है वो शुष्क वाला जो एरिया है, ड्राई वाला जो एरिया है उसमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर बहुत सारे के जो एनिमल्स हैं उसमें टाइगर है, लायन है, पिग्स हैं, डियर है, एलिफेंट है, ये इन फॉरेस्ट में देखने को मिलता है। तीसरा जो फॉरेस्ट आता है the thorn forest and scrubs, यानी कि छोटी झाड़ियों के रूप में जो शुष्क एरिया है उसमें ये जो है जहाँ पर बारिश है वो लेस देन 70 सेंटीमीटर, यानी कि 70 सेंटीमीटर से कम बारिश जहाँ पर होती है हमारे देश में। तो ये कौन कौन सा एरिया है, तो इसमें देखिए गुजरात का जो एरिया है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ वाला एरिया है और उत्तर प्रदेश का, हरियाणा का जो एरिया है वो उस एरिया में ये फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो प्लांट है वो ज़्यादातर इन शुष्क यानी कि यहाँ पत्तियाँ बहुत कम होती हैं इन प्लांट के ऊपर, और इनकी जड़ें जो हैं, इनकी जो रूट हैं बहुत गहराई में होती हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो बारिश है बहुत कम होती है तो नमी को ये एब्जॉर्ब करने के लिए उसको बहुत गहराई तक इनकी जड़ें मिट्टी में बहुत गहराई तक रहती हैं। यहाँ पर जो प्लांट हैं उनमें कौन-कौन से हैं, देखिए अकेसिया है, यूफोरबिया है, केक्टाई जो केक्टस जैसे हम लोग हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जिनको कि पानी की कम ज़रूरत होती है, वो प्लांट यहाँ पर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो है एक कॉमन जो एनिमल्स जो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, एक रेबिट है, फॉक्स है, लोमड़ी, खरगोश, भेड़िया, टाइगर जैसे हैं, लॉयन है, जंगली गधा है, हॉर्स है, केमल है, ये यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इस फॉरेस्ट की थोर्न जो फॉरेस्ट स्क्रब्स हैं, झाड़ियों वाला या जो ये फॉरेस्ट है, इसमें क्या-क्या मेन विशेषता है, बारिश है वो 70 सेंटीमीटर से कम होती है। दूसरा, यहाँ पर जिनकी जड़ें हैं बहुत गहराई में रहती हैं, क्योंकि नमी को एब्जॉर्ब करने के लिए बहुत गहराई में पानी, बारिश कम होने से उसकी जड़ें बहुत गहराई में रहती हैं। तीसरा, यहाँ के कौन-कौन से प्लांट हैं, अकेसिया है, पाल्म है, यूफोरबिया है या केक्टस है, ये यहाँ पर देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो एनिमल हैं उनमें है खरगोश है या लोमड़ी है या भेड़िया है, लोयन है, जंगली गधा है, हॉर्स है, केमल है, जिसको ऊँट बोलते हैं, ये इस फॉरेस्ट एरिया में मिलते हैं। इसके बाद जो आता है वो हमारा है माउंटेन फॉरेस्ट, जिसको माउंटेन फॉरेस्ट या पर्वतीय वन बोलते हैं। पर्वतीय जो वन है हमारे देश में, जैसे हमने अभी देखा कि कौन से एरिया में है, पर्वतीय जो वन है, जो Natural Vegetation है, वो जम्मू कश्मीर वाला एरिया है या उत्तराखंड वाला एरिया है, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, इस एरिया में जो ऊंचाई पे है, माउंटेन एरिया में जो हिमालय माउंटेन या जो वाला एरिया है, जहाँ पर ऊंचाई वाला जो एरिया है, वहाँ पर ये फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। इन फॉरेस्ट में जो है इसको हम ऊंचाई के बेस पे तीन टाइप में जो है तीन तरह की वेजिटेशन यहाँ देखने को मिलती है। तो हाइट के अकॉर्डिंग यानी कि 1000 से 2000 जो मीटर है वहाँ तक जो है वहाँ पर ब्रॉड लीफ ट्रीज यानी कि एवरग्रीन बड़े जो सदाबहार वन हैं और वहाँ की जो लीफ है वो बहुत चौड़ी पत्ती वाले जो प्लांट हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और इसमें कौन-कौन से होते हैं, ओक एंड चेस्टनट जो प्लांट है, ओक है और चेस्टनट है, वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो हाइट के अकॉर्डिंग तीन पार्ट्स में 1000 से 2000 मीटर तक का वाला एरिया, और दूसरा है 1500 से 1500 से 3000 मीटर या ऊंचाई, इस ऊंचाई पर जो है आ, वो कॉन्फिरियस ट्रीज लाइक पाइन है या देवदर है, सिल्वर फिर है, स्प्रूस है, सिदार है, ये प्लांट यहाँ पर देखने को मिलते हैं। आ, तीसरी जो है इसकी हाइट के अकॉर्डिंग तीसरी जो है वो है थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड मीटर से ऊंचे, यानी कि तीन हज़ार छः सौ मीटर से ऊंचे जो एरिया है, सी लेवल से जो 3600 मीटर की जो हाइट वाले हैं, वहाँ पर जो है आ, बहुत सारे के ग्रास लैंड है या अल्पाइन वेजिटेशन, अल्पाइन नाम जो वनस्पति है वो वहाँ पर देखने को मिलती है। तो छत्तीस सौ मीटर पे three thousand six hundred metre above sea level temperature forest and grass land give way to the alpine vegetation. यहाँ पर अल्पाइन वेजिटेशन देखने को मिलती है जिसमें सिल्वर फिर है, जूनिफर है, पाइन्स हैं, ये इस तरह के जो प्लांट हैं वो देखने को मिलते हैं। इस ये जो है यहाँ पर जो एनिमल हैं, एनिमल जो हैं वो कौन-कौन से हैं, तो देखिए Kashmiri stag, spotted deer, wild sheep, जंगली जो भेड़ है वो यहाँ पर देखने को मिलती है, जक्कर बिट है, तिब्बतियन एंटीलोप है, याक है, स्नो लेपर्ड है, स्क्वेरल है, ये यहाँ पर इस फॉरेस्ट में, माउंटेन फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं। तो इसको हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, एक 1000 से 2000 मीटर की ऊंचाई वाला, एक 1500 से 3000 मीटर की ऊंचाई वाला और एक 3600 से ऊपर की जो ऊंचाई है, सी लेवल से जो ऊंचाई है, उसमें तीन तरह की वेजिटेशन यहाँ देखने को मिलती है। इसके बाद जो आता है नेक्स्ट है मैंग्रोव फॉरेस्ट। मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो ज़्यादातर हमारे देश में जो मैंग्रोव फॉरेस्ट का जो एरिया है, तो देखिए मैप में अगर हम बात करेंगे अगर मैप में हम मैंग्रोव फॉरेस्ट की बात करेंगे तो देखिए जो मैंग्रोव फॉरेस्ट है वो जो डेल्टा है, जो रिवर का जो डेल्टा है, यानी कि गंगा है, ब्रह्मपुत्रा है, कृष्णा है या कावेरी है, ये जो रिवर हैं उनका जो डेल्टा वाला एरिया है वहाँ पर ये इस तरह के मैंग्रोव फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। तो हमारे देश में जो गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है उस एरिया में, जो वेस्ट बंगाल का वहाँ सुंदरी जो वन है, सुंदरी वन जो सुंदरबन जिनको एरिया है वो सुंदरबन है, वहाँ पर ये इस तरह के जो फॉरेस्ट हैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट है, वो देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जो उड़ीसा का जो कोस्टल एरिया है, उड़ीसा का कोस्टल एरिया है या आंध्र प्रदेश का कोस्टल एरिया है, और यहाँ पर इस तरह के जो फॉरेस्ट हैं वो देखने को, गुजरात का थोड़ा कोस्टल एरिया है वहाँ पर भी इस तरह के प्लांट्स कुछ देखने को मिलते हैं। तो हमारे देश में जो इस तरह के प्लांट है ज़्यादातर नदी जो घाटी है उनका जो एक तरह से डेल्टा वाला जो एरिया है उसमें इस तरह की वेजिटेशन देखने को मिलती है।
वैसे अगर देखा जाए तो भारत के अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग जो वनस्पति है उसकी अपनी विशेषताएं हैं वहाँ के ज्योग्राफिकल कंडीशन के अकॉर्डिंग।
जी।
तो आ, आ, अच्छा, मैं ये चाह रही थी कि आप हमारे बच्चों को जो मैप में आप जो एरिया बता रहे हैं उसको एक बार फिर से आ, ताकि उनको कलर से डिफरेंट डिफरेंट उसको डिफ्रेंशिएट कर पाएँ कि किस भाग में कितना डेंस फॉरेस्ट है या क्या है, तो वो एक बार हम आ, करते चलें।
जी। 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 देखिए जो मैप है, मैप में भारत का जो मैप है उसमें आप देखेंगे, देखिए मैप में देखिए इसमें अलग अलग जो कलर है, जैसे ऊपर से हम इसको देखें जम्मू कश्मीर वाला एरिया है जो माउंटेन फॉरेस्ट को जो एक तरह से, हाँ लाइट ग्रीन जो है वो एरिया है, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश वाला, लद्दाख वाला जो एरिया है, या सिक्किम वाला है और अरुणाचल प्रदेश वाला, यानी कि जो हिमालय माउंटेन है उसकी जो ऊंचाई है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर तीन तरह की जो फॉरेस्ट हैं।
हम्म, थोड़ा सा लाइटर ग्रीन, हाँ।
जैसे मैंने अभी बताया आपको कि एक वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से टू थाउजेंड मीटर तक का जो एरिया है, एक दूसरा जो 2000 से 3000 तक का है, एक 3600 से तीन टाइप में हम इसको ऊंचाई के बेस पे डिवाइड करते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही वेजिटेशन वहाँ पर अलग-अलग तरीके की देखने को मिलती है।
और और जीव जंतु जीव भी उसी प्रकार अलग-अलग
उसी के अकॉर्डिंग जो है ऊंचाई के अकॉर्डिंग अलग-अलग तरह के जो जीव हैं इनमें वो देखने को मिलते हैं।
को वो मिलते हैं।
ऐसे ही जैसे इसमें सबसे बड़ा एरिया मैंने आपको बताया कि भारत का जो सबसे बड़ा एरिया में जो है वो डेसिडियस फॉरेस्ट है, जो बड़ा सा एक आपको बीच में जो दिख रहा है स्काई थोड़ा सा कलर है, तो ये जो है वो ये जो कौन सा एरिया है इसमें हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया बच्चे कि सेवेंटी टू हंड्रेड सेंटीमीटर जहाँ पर बारिश होती है और एक हंड्रेड टू टू हंड्रेड सेंटीमीटर जहाँ पर बारिश होती है।
हम्म। हम्म। बारिश होती है।
तो ज़्यादातर जो जैसे बंगाल वाला एरिया है, उड़ीसा वाला जो एरिया है, कोस्टल एरिया है, या फिर नीचे तमिलनाडु वाला जो है कुछ एरिया है, तो जहाँ पर थोड़ी बारिश है 100 टू 200 मीटर होती है, वहाँ उस एरिया में नमी वाले जो डेसिडियस फॉरेस्ट हैं वो देखने को मिलते हैं।
हम्म। जी।
जबकि जो ऊपर वाला जो यूपी वाला एरिया है, उत्तर प्रदेश वाला, बिहार वाला एरिया है, या एक तरह मध्य प्रदेश वाला जो एरिया है, महाराष्ट्र का जो एरिया है, इस एरिया में जो है जो शुष्क वाला जो है सेवेंटी टू हंड्रेड सेंटीमीटर जो बारिश होती है, जहाँ पर स्पेशली जैसे नीम है, बबूल है, इस तरह की जो वेजिटेशन है वो देखने को मिलती है। तो दूसरा डेसिडियस फॉरेस्ट है, सबसे ज़्यादा एरिया में हमारे भारत में सबसे ज़्यादा एरिया में यही प्लांट देखने को मिलते हैं, जिनको मानसूनी वन भी बोलते हैं या पतझड़ी वन भी बोलते हैं।
हम्म।
यानी कि ये जो स्पेशली जो बसंत ऋतु आती है उससे पहले अपनी पत्ते गिरा देते हैं और फिर उसके बाद में नई पत्तियां निकालते हैं, तो पत्ते हैं वो पूरे प्लांट से गिर जाते हैं, तो इसको पतझड़ी वन या मानसूनी वन जिसको कहा जाता है इनको।
हम्म। कहा जाता है। हम्म।
आ, ऐसे ही जो डेजर्ट वाला जो है शुष्क वन जो डेजर्ट एरिया है वहाँ पर जैसे केक्टस है या यूफोर्बिया है, इस तरह के डिफरेंट टाइप के जो देखने को मिलते हैं।
जी।
स्पेशली जो राजस्थान है या गुजरात वाला एरिया है, पंजाब हरियाणा है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश है, तो ये वाला जो एरिया है, या महाराष्ट्र का जो बीच वाला जो बीच में जो विदर्भ वाला एरिया है, मराठवाड़ा वाला एरिया है, वहाँ पर इस तरह के जो प्लांट है वो देखने को मिलते हैं, जिनकी जड़ें बहुत गहराई में रहती हैं और पानी जो है बहुत गहराई से, नमी जो है बहुत गहराई से ये प्लांट लेते हैं।
जी।
इसके अलावा जो है एवरग्रीन की जो हमने बात की कि एवरग्रीन है जहाँ पर मोर देन 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश हो रही है, 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश है, तो उस एरिया में हमेशा हरे भरे जो फॉरेस्ट हैं वहाँ जैसे हमारा जो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट जिसके अंदर केरल, कर्नाटक और महाराष्ट्र का जो वेस्टर्न पार्ट है वहाँ पर बारिश 200 से ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट है।
हम्म। जी।
नॉर्थ ईस्ट स्टेट और नॉर्थ अरुणाचल को छोड़ करके बाकी पूरा नॉर्थ स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट है, वहाँ पर बारिश मोर देन 200 सेंटीमीटर है, तो वहाँ एवरग्रीन फॉरेस्ट है। ऐसे ही वेस्ट बंगाल वाला एरिया है तो वहाँ पर भी एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने वाला जी।
तो रीजन के बेस पर। जी।
तो इसके बाद जो मैंग्रोव की बात कर रहे थे हम लोग, मैंग्रोव जो फॉरेस्ट है वो ज़्यादातर एक तरह से दलदल वाला जो एरिया होता है, यानी कि जो नदी घाटी है, हमारा जो नदियाँ एक तरह से ओशन में जाके मिलती हैं, तो वहाँ वो एरिया वाला जो डेल्टा वाला जो एरिया है उस एरिया में इस तरह के प्लांट देखने को मिलते हैं। इसकी जो रूट है बाहर निकली हुई सी रहती है, पानी के बहुत ज़्यादा जो मड है या जो कीचड़ टाइप में है, दलदल वाला जो एरिया है उसमें सुंदरबन जो है, जो जैसे वेस्ट बंगाल का सुंदरबन है बहुत भी फेमस है मैंग्रोव फॉरेस्ट के लिए। बाकी जो कृष्णा रिवर है या कावेरी रिवर है, उन रिवर का जो एक तरह से डेल्टा है वहाँ पर इस तरह के मैंग्रोव जो फॉरेस्ट हैं वो ज़्यादातर ये कोस्टल एरिया में ही हैं, वहाँ पर ये देखने को मिलते हैं। इन एरियो में इस जो फॉरेस्ट हैं उनमें मेनली जो है सुंदरी है, पाल्म है, कोकोनट है, केवरा, अगार, इस तरह के जो प्लांट हैं वो मैंग्रोव फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं। यहाँ पर जो एनिमल है, जैसे इन फॉरेस्ट के अंदर जो एनिमल है वो रॉयल बंगाल टाइगर, यानी कि जो रॉयल बंगाल टाइगर है वो स्पेशली फेम, फेमस एनिमल है। इन वनों में मैंग्रोव फॉरेस्ट में ही वो ज़्यादातर देखने को मिलता है। इसके अलावा जो टर्टल्स हैं, क्रोकोडाइल हैं, घड़ियाल हैं, स्नैक्स हैं, वो भी इन मैंग्रोव फॉरेस्ट में ही रहते हैं। तो इस तरह से मैंग्रोव फॉरेस्ट दलदली एरिया में, कोस्टल एरिया जहाँ नदी घाटियाँ डेल्टा बनाती हैं, उस एरिया में मैंग्रोव फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं।
इसके बाद जो आपकी बुक में जो मेडिसिनल प्लांट है, क्लास नाइन की जो बुक है उसमें कुछ मेडिसिनल प्लांट भी दिए हुए हैं। मेडिसिनल प्लांट की अगर हम लोग बात करें तो उन मेडिसिनल प्लांट क्या है, औषधीय, जिनका एक तरह से औषधीय है।
मेडिसिनल प्लांट जो हाँ, ये मैं ज़रूर पूछना चाहूँगी कि औषधीय पौधे, आ, हम आम तौर पे तो जितने भी पौधे कहते हैं कि वनस्पति हमें फ़ायदा करती है, लेकिन जो औषधीय पौधे हैं वो क्या होते हैं और किस तरीके के अ, अगर हम कहें कि डिजीज़ में या उसमें अ, इनका इस्तेमाल किया जाता है?
जी देखिए, मेडिसिनल प्लांट है, उस जो प्लांट है जिनका कुछ ना कुछ औषधीय महत्व होता है, जो हमारे शरीर में किसी न किसी डिजीज़ के लिए काम आती हैं, तो उनको हम मेडिसिनल प्लांट बोलते हैं। और इनका जैसे आयुर्वेदिक, जो आपने कई बार मेडिसिन सुनी होगी, तो आयुर्वेदा में इसका बहुत यूज होता है।
जी।
तो यहाँ पर मेडिसिनल प्लांट के रूप में क्लास नाइन में जो हमारे यहाँ दिए हुए हैं, जैसे सर्पगंधा है, जैसे आप इसका पिक्चर अगर डायग्राम इसमें देखेंगे, पीपीटी में देखेंगे तो सर्पगंधा है, ये इस तरह का प्लांट है।
जी।
और इस ये जो है ब्लड प्रेशर के लिए, यानी किस चीज़ के लिए हमारे ये ये जो प्लांट है जो सर्पगंधा है, केवल विश्व में भारत में ही देखने को मिलता है, भारत में ही मिलता है सर्पगंधा। और इसका जो यूज़ है वो बीपी में, जो बीपी की जो दवाई बनती है देसी, जिसको हम लोग आयुर्वेद में दवाई बनाते हैं, तो सर्पगंधा से बीपी की जो ब्लड प्रेशर को, को कंट्रोल करने की जो दवाई है वो सर्पगंधा से बनाई जाती है।
अच्छा। और वो भी सिर्फ भारत में, ओनली इन इंडिया।
वो सिर्फ भारत में मिलता है, ये जो सर्पगंधा प्लांट है वो सिर्फ भारत में देखने को मिलता है। दूसरा है जैसे जामुन है, जामुन का जो प्लांट है, जामुन जो है इससे डायबिटीज़ के लिए, मेडि जामुन का जो प्लांट है इस तरह एक तरह से डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए इसकी दवाई बनाई जाती है। इसके अलावा इससे कई डाइजेस्टिव जो है वो भी इसके महत्व, मेडिसिनल जो महत्व है उसमें हम उसको डाइजेस्टिव जो दवाई है वो भी इससे बनाई जाती है। इसके बाद में जो अर्जुन, अर्जुन का नाम आपने सुना होगा कई बार, अर्जुन जो है उसका जो छाल है उसका भी काफ़ी इम्पोर्टेंस है। ये जो है बीपी के लिए या जो कान जो ली इसकी जो वो है कान के दर्द में जो अगर इस दवाई इसका जो जूस है उसका उसका उपयोग है, इसकी दवाई जो है कान के दर्द के लिए भी उपयोगी है। दूसरा इसका बीपी में जो है ब्लड प्रेशर में इसका यूज होता है। इसके बाद है नीम। हमारे देश में जो नीम है उसका भी काफ़ी एंटीबायोटिक या एंटीबैक्टीरियल काफ़ी इम्पोर्टेंस है। तो एंटीबायोटिक और एंटी बैक्टीरियल जो प्रॉपर्टीज़ हैं इसकी, उसके कारण नीम से भी जो है मेडिसिनल जो दवाई है वो बनाई जाती है। इसके बाद आता है तुलसी। तुलसी का जो प्लांट है वो कफ और कोल्ड के लिए, तुलसी जो है हमारे यहाँ पर कई कई घरों में भी उगाई जाती है और कई जगह हमारे यहाँ देखने को मिलता है। तो तुलसी का जूस जो है वो खांसी जो है या कोल्ड या कफ हो गया है तो उसमें इसकी दवाई के लिए भी तुलसी का उपयोग किया जाता है। कचनार है, कचनार जो है वो डिफरेंट डाइजेस्टिव जो प्रॉब्लम्स हैं या जो कोई अल्सर है या फोड़ा फुंसी है, उनके लिए भी कचनार का उपयोग किया जाता है। इसकी जो रूट है उससे कई तरह की डाइजेस्टिव जो मेडिसिन है या जो अल्सर या फोड़ा, उनके लिए इस कचनार का मेडिसिन का उपयोग किया जाता है।
तो अलग-अलग तरीके से अलग-अलग रूप में अलग-अलग बीमारियों के लिए अलग-अलग औषधीय पौधों का उपयोग किया जाता है। और भारत में कुछ ऐसी खास आपने बताया कि भारत में जो है वो अलग से, जैसे आपने सर्पगंधा का बताया, तो ये खास पॉइंट जो इस पूरे चैप्टर के हैं, पूरी उम्मीद है कि आपने ये ज़रूर नोट किए होंगे।
जी। जी।
और इसके बाद बारी आती है क्वेश्चन आंसर सेगमेंट की, लेकिन अभी वक्त और आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं दे रहा है, तो आ, आगे का काम आपके लिए, क्यों सर?
जी।
<laughs> इतने अच्छे से सर ने पढ़ाया है, आप लोगों को बताया है और समझाया है, तो आगे का काम आपके लिए, और कोई क्वेरी हो तो वो आप हमसे पूछ ही सकते हैं, हमसे संपर्क कर सकते हैं। सर आपका बहुत धन्यवाद, आप आए और इतने अच्छे से एलैबोरेट किया, एक्सप्लेन किया इस विषय को। Thank you so much sir. और इसी के साथ आप ध्यान से पढ़िए, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। अभी के लिए सेशन में इतना ही। नमस्कार।